आज मैं आपको अक्षर ब की कहानी सुनाऊँगी। इस कहानी में एक बनिया होता है बलराम। बलराम बनारस में रहता था। वो बजरंग बली का भक्त था। उसकी बर्तन की दुकान थी, जहाँ बहुत सुंदर बनावट के बर्तन मिलते थे। बलराम के बंगले पर रंग बिरंगे बल्बों की झालर लगी थी, जिनको रात में जलाने से बंगला बड़ा सुंदर लगता था। बलराम के दो बच्चे थे, बबलू और बबली। बबलू बड़ा ही बड़बोला लड़का था। वो बहुत बढ़ा चढ़ा कर बोलता था और सबसे अपनी बड़ाई करता था। बबली बबलू को ये बचकानी बातें करने से मना करती थी, पर बबलू बबली से ही बहस करने लगता था। उनके घर के बगल में एक बगीचा था, जहाँ कई बच्चे खेलने आते थे। उस बगीचे में कई तरह के जानवर भी आते थे, जैसे बकरी, गाय का बछड़ा, बंदर, बतख, बगुला। एक दिन बबलू बबली बगीचे में घूमने गए। बच्चों के बीच में बबलू ने फिर से अपनी बक बक शुरू कर दी। वो कहने लगा कि उसके बड़े बाबा बलदेव बगदाद में रहते हैं। वो बहुत अमीर आदमी हैं। उनके पास सोने की बग्घी है और वो बबलू के लिए भी बेशुमार यानी ढेर सारे बेशकीमती यानी महँगे महँगे गिफ्ट्स भेजते हैं। बबलू की ये सारी बातें बगीचे में घूमता हुआ एक बदमाश चोर भी सुन रहा था। उसका नाम बंटी था। बंटी ने सोचा, ये लड़का तो बहुत अमीर है, क्यों न इस लड़के को पकड़कर इसके पापा से पैसे मांगे जाएँ। बंटी बदमाश बबलू के पास आया और बोला, बेटा, मैं एक बढ़ई हूँ, मैं बहुत सुंदर सुंदर बल्ले बनाता हूँ, तुम मुझे बहुत अच्छे लगे, यहीं पास ही में मेरा घर है, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें एक अच्छा सा बल्ला देता हूँ। बबलू तैयार हो गया। बबली ने बबलू को अजनबी के साथ जाने से मना किया, पर बबलू नहीं माना और बबली के बगैर ही बंटी बदमाश के साथ चल दिया। बंटी ने बबलू से कहा, तुम थक गए होगे, मैं तुम्हारे लिए बर्फ का गोला लाता हूँ। बंटी ने बर्फ के गोले में बेहोशी की दवा डाल दी, जिसको खाते ही बबलू बेहोश हो गया। बंटी ने बबलू को एक बस्ती के छोटे से बदबूदार कमरे में बंद कर दिया। बबली ने घर जाकर अपने पापा से बताया कि बबलू किसी अजनबी अंकल के साथ चला गया है।
ये बातें सुनकर बलराम को चिंता होने लगी और वो तुरंत बबलू को ढूँढने निकल गया। उसने अपने बटुए में बबलू की फ़ोटो रख ली। बलराम बस स्टॉप गया। उसने वहाँ लोगों को बबलू की फ़ोटो दिखाकर उसके बारे में पूछा। तभी एक बस के ड्राइवर ने बताया कि उसने इस बच्चे को बंटी बदमाश के साथ देखा था। बस ड्राइवर ने बलराम को बंटी के घर का पता भी दिया। बलराम उस बस्ती तक पहुँच गया जहाँ बंटी बदमाश रहता था। उसने कमरे की खिड़की से झाँक कर देखा कि बंटी ने बबलू को एक कुर्सी से बाँध रखा है। बलराम ने तुरंत ये बात मोबाइल से पुलिस को बता दी। बलराम बहुत ही बहादुर था। वो बबलू को बचाने के लिए घर के अंदर घुस गया। बंटी और बलराम में लड़ाई होने लगी। इस लड़ाई में बलराम की शर्ट की बटन टूट गई और बंटी की तो बनियाइन ही फट गई। इतनी देर में वहाँ पुलिस पहुँच गई। पुलिस को देख बंटी ने भागने की कोशिश की तो पुलिस ने बंदूक निकाल ली। बंदूक देखकर बंटी डर गया। पुलिस ने बंटी को जेल में बंद कर दिया। बबलू को समझ में आ गया कि बड़बोलापन नहीं करना चाहिए, किसी अजनबी की बातों में नहीं आना चाहिए और ना ही अजनबी की दी हुई चीज़ खानी चाहिए। बबलू के मिल जाने की खुशी में बलराम ने सबको बताशे बांटे। अच्छी लगी ये कहानी। इस कहानी से हमने कई शब्द जाने जिनसे ब व्यंजन की ध्वनि आ रही है। चलिए उन शब्दों को दोहराते हैं। बनिया, ब बनिया, बलराम, ब बलराम, बनारस, ब बनारस, बजरंगबली, ब बजरंगबली, बर्तन, ब बर्तन, बंगला, ब बंगला, बल्ब, ब बल्ब, बच्चे, ब बच्चे, बबलू, ब बबलू, बबली, ब बबली, बगीचा, ब बगीचा, बकरी, ब बकरी, बछड़ा, ब बछड़ा, बंदर, ब बंदर, बतख, ब बतख, बगुला, ब बगुला, बलदेव, ब बलदेव, बगदाद, ब बगदाद, बग्घी, ब बग्घी, बदमाश, ब बदमाश, बंटी, ब बंटी, बढ़ई, ब बढ़ई, बल्ला, ब बल्ला, बर्फ, ब बर्फ, बस्ती, ब बस्ती, बटुआ, ब बटुआ। बस स्टॉप, ब बस स्टॉप। बस, ब बस। बटन, ब बटन। बनियाइन, ब बनियाइन। बंदूक, ब बंदूक। बताशा, ब बताशा। ये सारे शब्द अक्षर ब से शुरू होते हैं। अक्षर ब हिंदी वर्णमाला का तेईसवां व्यंजन है। धन्यवाद।